The School of Physics के लाइव क्लास में आप सभी का स्वागत है। पिछले क्लास में हम लोगों ने Electric Lines Of Field के बारे में पढ़ा था। आज हम लोग Electric Flux और गॉस थ्योरम के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम लोग Electric Flux के बारे में जानते हैं। आइए देखते हैं डेफिनेशन। Electric Flux क्या है, देखिए लिखा गया है the total number of electric lines passing through any area normally is called electric flux. यानी किसी एरिया से number of electric lines normally pass करे वो क्या कहलाएगा, Electric Flux. जैसे अगर कोई एरिया है और इस एरिया से नंबर ऑफ लाइंस यहाँ से पास कर रहा है नॉर्मल, कंडीशन है कि इलेक्ट्रिक लाइंस पास करेगा किस प्रकार से, तो परपेंडिकुलरली। नॉर्मली का मतलब होता है परपेंडिकुलरली, ठीक है। तो ये नंबर ऑफ इलेक्ट्रिक लाइंस क्या कहलाएगा, Electric Flux. यहाँ पर ध्यान देने वाल, ध्यान देने वाली बात यह है कि Electric Flux में किसी एरिया को डिफाइन नहीं किया गया है, मतलब एरिया का मैग्नीट्यूड कुछ भी हो सकता है। यहाँ पे यूनिट एरिया या कोई स्पेसिफिक एरिया नहीं दिया गया है, ठीक है। चलिए इसके फॉर्मूला को देखते हैं। उससे पहले आप देख रहे हैं कि लिखा गया है it is denoted by phi. ये एक सिंबल है फाई, ये सिंबल किस चीज़ का है, फाई, एक ग्रीक लेटर है, हम इसको ऐसे लिखते हैं। तो Electric Flux को डिनोट किया जाएगा फाई से। तो अगर एरिया ds हो, अगर कोई छोटा सा एरिया हम ds मानते हैं और इस ds area से नंबर ऑफ लाइंस पास कर रहा है, तो कितना नंबर ऑफ लाइंस पास करेगा, तो ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है Electric field intensity के, जो कि हम लोग पिछले क्लास में पढ़ चुके हैं। इलेक्ट्रिक लाइंस के बारे में हमने हमने पढ़ा था कि इलेक्ट्रिक लाइंस परपेंडिकुलर प्रोपोर्शनल होता है number of electric field intensity के मैग्नीट्यूड के, यानी number of lines number of lines proportional होगा किसके, Electric field intensity के। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि नंबर ऑफ लाइंस को डिनोट करेगा क्वांटिटी ई और एरिया ds। तो डी फाई इक्वल टू हो जाएगा ई डॉट डी एस। ये फॉर्मूला है Electric Flux का। अगर हम टोटल Electric Flux की बात करेंगे तो यहाँ पर ds जो है, ये ds ये डिफरेंशियल क्वांटिटी है इसको हम लोग डी को हटाना चाहें तो हमें क्या करना पड़ेगा, इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। देखिए इस फॉर्मूला को मैं और क्लोज कर देता हूँ। ये फॉर्मूला है phi equal to integration E dot D S. यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि इंटीग्रेशन के साथ ये एक सिंबल, एक सर्किल लगा हुआ है। यह सर्किल बताता है कि इंटीग्रेशन जो होगा वो एक किसी क्लोज सरफेस में होगा, यानी किसी क्लोज एरिया में। ओके, इसका ज़्यादा यूज हम लोग गॉस थ्योरम में देखेंगे। आइए आगे देखते हैं। लिखा गया है the SI unit of electric flux weber. याद रखना है Electric Flux का एसआई यूनिट क्या होता है, वेबर होता है। और वेबर को अगर फंडामेंटल क्वांटिटी में देखें तो होता है newton, newton metre square per coulomb. कैसे आ गया ये यूनिट, आप देखिए electric field intensity into D S, flux का फॉर्मूला होता है ई डॉट डी एस, तो ई जो है उसका यूनिट हो जाएगा newton per coulomb, newton per coulomb, और डी एस एरिया है तो एरिया का हो जाएगा मीटर स्क्वायर, तो हो जाएगा newton metre square per coulomb. ऐसा यूनिट समझ में आ गया। अगर ऐसा यूनिट हम समझ जाते हैं तो डायमेंशन फॉर्मूला निकालना हमारे लिए इजी हो जाएगा। देखिए न्यूटन का क्या होता है, M L T minus two, M L T minus two. Coulomb का क्या होता है, I T, तो पर कुलम है तो यहाँ लिखेंगे I T. Metre square L square, metre मतलब लेंथ, तो लेंथ का डायमेंशन फार्मूला एल। अगर हम इस पूरे चीज़ को सॉल्व कर लें तो डायमेंशन फार्मूला हमारा आ जाएगा Electric Flux का। तो देखिए क्या लिखा गया है, dimension formula M I minus one L three T minus three, ये वही चीज क्वांटिटी है, उसी को सॉल्व करके हम लोगों ने ये निकाला है। तो इसको अंडरलाइन कर लेंगे, इसको याद रखेंगे। ये है dimension formula of electric flux. चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट में लिखा गया है it is a scalar quantity, it has only magnitude. आप जानते हैं कि अगर कोई स्केलर क्वांटिटी है तो उसमें केवल मैग्नीट्यूड होता है। तो Electric Flux एक क्या है, स्केलर क्वांटिटी। क्या है, स्केलर क्वांटिटी, और स्केलर क्वांटिटी होगा तो केवल मैग्नीट्यूड होता है। तो ये था Electric Flux के बारे में कुछ बेसिक जानकारी। अब हम लोग गॉस थ्योरम के बारे में पढ़ेंगे। गॉस थ्योरम आपके Electrostatics का सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक में से है। अगर हम गॉस थ्योरम को समझ जाते हैं तो Electric field intensity का मैग्नीट्यूड निकालना, डायरेक्शन निकालना आपके लिए इजी हो जाएगा। आइए देखते हैं गॉस थ्योरम क्या होता है।
गॉस थ्योरम है द लिखा गया है Gauss theorem states that the total electric flux passes through a closed surface is equal to one by epsilon naught times total charge enclosed by close surface. यहाँ पर एक क्वांटिटी दिख रहा है वन बाई एप्सिलॉन not. ये जो एप्सिलॉन not है ये क्या है आप बता सकते हैं? एप्सिलॉन not क्या है? परमिटिविटी ऑफ वैक्यूम। क्या इसको कहते हैं? Permittivity of vacuum. अगर कोई बच्चे इसका मैग्नीट्यूड बताना चाहें तो बता सकते हैं, बताएंगे। चलिए मैं बताता हूँ, eight point eight five into ten to the power minus twelve, ये है परमिटिविटी ऑफ वैक्यूम का मैग्नीट्यूड, जो कि हम लोग कूलम्ब्स लॉ में भी देखे थे। तो क्या कहता है कि गॉस थ्योरम जो होगा वो कहता है कि किसी भी Electric Flux, किसी भी क्लोज सरफेस से पास होने वाला Electric Flux का जो मैग्नीट्यूड होगा वो बराबर होगा, देखिए क्या, क्या बराबर होगा, फाई जो होगा वो बराबर होगा one by epsilon naught times epsilon naught times total charge, total charge enclosed by close surface. यानी किसी क्लोज सरफेस के अंदर अगर चार्ज क्यू हो तो Flux का वैल्यू हो जाएगा one by epsilon naught into Q. Okay, चलिए इसका प्रूफ देखते हैं। यहाँ लिखा गया है phi equal to one by epsilon naught into Q, यही बात हमने पहले लिख दिया है। चलिए प्रूफ देखते हैं। तो प्रूफ के लिए हमने आ, सबसे पहले एक फिगर बना लिया है। इस फिगर को देखिए, इसमें हमने एक आर्बिट्रेरी क्लोज सरफेस मान लिया है और इसमें एक डीएस एरिया, यहाँ एक डीएस एरिया हमने माना है। देखिएगा यहाँ हमने एक डीएस एरिया मान लिया है और इस डीएस एरिया के परपेंडिकुलर इसके डायरेक्शन को हम दिखा रहे हैं। Electric field intensity इस प्लस क्यू चार्ज के कारण ई है और दोनों के बीच एंगल थीटा है। दिख रहा है, दोनों के बीच एंगल थीटा है। एक बार फिर से फिगर को देखिए। अब हम आ, इसमें Electric Flux का वैल्यू निकालेंगे जिसका मैग्नीट्यूड कितना होना चाहिए, one by epsilon naught into Q. देखिए प्रूफ करते हैं। लिखा गया है let us consider a closed surface encloses एक चार्ज क्यू। हमने एक क्लोज सरफेस मान लिया जिसके अंदर कितना चार्ज है क्यू, फिगर में आप देख रहे हैं। We choose an elementary area ds where electric field intensity is E. हमने एक ds area मान लिया, एलिमेंट्री एरिया ds है, और जहाँ पर Electric field intensity का वैल्यू है E। Electric field intensity का वैल्यू कितना है E, ठीक है।
आगे लिखा गया है electric flux phi equal to क्या होता है, ई डॉट डी एस। क्या होता है, ई डॉट डी एस, हम लोग पहले से पढ़ चुके हैं। तो डी फाई इक्वल टू क्या हो जाएगा, E D S cos theta. आप जानते हैं ई डॉट डी एस मतलब E D S cos theta, ये एक डॉट प्रोडक्ट है वेक्टर क्वांटिटी का। ओके, तो टोटल Electric Flux क्या हो जाएगा, phi equal to integration E dot D S यानी E D S cos theta. अब टोटल Electric Flux है तो, आ, तो यहाँ पे हम इंटीग्रेशन कर रहे हैं ई डॉट डी एस का यानी E D S cos theta का। अब ई का मैग्नीट्यूड यहाँ देखिए, ई का मैग्नीट्यूड क्या लिखे हैं, Q by four pi epsilon naught R square. E का मैग्नीट्यूड क्या है, Q by four pi epsilon naught R square. अब देखिए इंटीग्रेशन में हमने क्या किया, Q by four pi epsilon naught को अलग कर लिया और D S cos theta by R square को एक साथ ब्रैकेट में लिख लिया। क्यों लिखा, देखिए D S cos theta by R square जो है इसको हमने यहाँ पर डी ओमेगा लिखा। क्या लिखा है, डी ओमेगा। ये ओमेगा, डी ओमेगा क्या है, तो इसके इसको कहते हैं सॉलिड एंगल। डी ओमेगा को क्या कहेंगे, सॉलिड एंगल। इसका वैल्यू क्या होता है, D S cos theta by R square, यानी कि area D S cos theta क्या है, एरिया बाय आर स्क्वायर. ये कहलाता है सॉलिड एंगल। इसके बारे में हम लोग थोड़ा बहुत जानते हैं। देखिए क्या होता है, देखिए सॉलिड एंगल क्या होता है, यहाँ लिखा गया है सॉलिड एंगल। सॉलिड एंगल आपने जैसे कोई कोन देखा होगा ऐसा, ये कोन किसी स्फीयर का एक पार्ट होता है। अब यहाँ से बहुत सारे लाइन इस सरफेस को टच कर रहा होगा और इसके साथ जो एंगल बनता है यही एंगल कहलाता है सॉलिड एंगल। अगर पूरे स्फीयर को बना दिया जाए, ये एक स्फीयर बन गया, तो अगर ये पूरा स्फीयर हो तो टोटल एरिया हो जाएगा four pi R square by radius square यानी आर स्क्वायर. तो ये R square R square cancel हो जाएगा, कितना बचेगा, फोर पाई। तो हम कह सकते हैं कि किसी क्लोज सरफेस के कारण total area, total solid angle कितना हो जाएगा, फोर पाई हो जाएगा। इस बात को हम याद कर लेंगे कि किसी क्लोज सरफेस के कारण किसी इंटरनल पॉइंट पर total solid angle omega equal to कितना होगा, फोर पाई। इस बात को हम ध्यान रखेंगे। अगर ये समझ गए तो अगला टॉपिक आपको समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। देखिए लास्ट में हमने क्या लिखा था, phi equal to Q by four pi epsilon naught integration d omega. तो डी ओमेगा का इंटीग्रेशन क्या होता है, ओमेगा। देखिए डी ओमेगा का इंटीग्रेशन ओमेगा, और ओमेगा का वैल्यू क्या लिखे हैं हम लोग, फोर पाई। आप जानते हैं फोर पाई क्यों लिखे, फोर पाई क्या होता है, तो टोटल सॉलिड एंगल होता है किसी भी क्लोज सरफेस के कारण, यहाँ पर लिखा गया है। देखिए फोर पाई यहाँ लिख दिए, four pi equal to solid angle due to closed area. अब देखिए अगर हमारे पास ओमेगा का मैग्नीट्यूड फोर पाई है तो फोर पाई और यहाँ फोर पाई कैंसिल हो जाएगा, तो क्या बचेगा हमारे पास, क्यू बाय एप्सिलॉन नॉट, यानी फाई का मैग्नीट्यूड क्या निकल के आ गया, क्यू बाय एप्सिलॉन नॉट। और हम जानते हैं कि गॉस थ्योरम भी कहता है कि फाई का मैग्नीट्यूड क्या होता है, क्यू यानी total charge by epsilon naught. तो यहाँ से हम गॉस थ्योरम को प्रूफ कर लिए। ये था गॉस थ्योरम का प्रूफ। अगर आपको समझ में आ गया होगा तो स्क्रीनशॉट ले ले लेते जाएंगे, वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट लेंगे और उसको नोट कर लेंगे। आगे कोई भी परेशानी हो तो हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन पर दिख रहा है। और हमारे channel the school of physics को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और सब्सक्राइब तो ज़रूर कर लेंगे ताकि आपको नया नया वीडियो आसानी से आपके मोबाइल तक पहुंच जाए। तो लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को लाभ उठाने का मौका दें। तो आज हम लोगों ने गॉस थ्योरम और Electric Flux के बारे में पढ़ा। नेक्स्ट क्लास में हम लोग गॉस थ्योरम के एप्लीकेशन के बारे में पढ़ेंगे और इसमें आपको बताएंगे कि गॉस थ्योरम का एप्लीकेशन किस प्रकार से करके हम लोग Electric field intensity का मैग्नीट्यूड बहुत ही आसानी से और कम मेहनत के साथ निकाल सकते हैं। तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग सीखेंगे गॉस थ्योरम का एप्लीकेशन। आज के लिए इतना ही। देखते रहिए the school of physics. Thank you.